हाथ उपर करना है दोनों अपने बगवान ने हाथ दिये हैं फिर उसके बाद ही भीग मांग रहे हो आप दीदी यह आपके आगे हाथ जोड़े मैंने हमारे देश में यह सम्मत करो तो मेरी प्यारी भेहन मेहनत करो ना समान बेचो किसी के बाद नोगरी करो क्या हो जाएगा क मताओ भीग वांगने में क्या मचाथ सी तो गरीब आत्मी फोली होती है उनको भी भीग नहीं मांगनीं थी अब आपकी बच्ची जब अब बड़ी हो जाएगी बड़े इसके दोस्त बन जाएंगे उसके तरी मंवी क्या करती है यह बोल पाएगी भीग मंगती है पिर लोस गाड़ी वाले रुकेंगे नो रेलेड़ पे आपसे समान घरी देंगे इसको बढ़ने के बाद यह लो यह समान बेचना लो समान बेचोगे रापको अच्छी नहीं आएगी इम अच्छा काम करके आई हूं ते इसके लिए भीग मांगो गए तो समाज में हमारी इजत नहीं है यह लो गाइव बीटा लव यू वाइव बीटा इस प्रोके खुषी तो बोल रहे हैं भीग मांगते हो आप हाथ उपर करना ने बगवान ने अट दी हैं पर उसके बारी भीग मांग रहे हैं जी यह आप क्या कि हाद जोडे मैंने हमारे देश में न यह सम्मत करो आप भारत देश में रथे हो अच्छे काम करो आप मेहनत करो मजदूरी करो समान बेचो मेरी आप से अगड़ के भीग मत मागना आप इतने अट्टे-गटे हो कम जोर थोड़ी हो आप यह थोड़ी जावा में भीग नहीं मागऊंगी मेहनत करके कमाऊंगी गाड़ी वाला जो रुकेगा ना तो समान लेगा आप से समान में जना गले में डाले इसको इनके अंदर बहुत सारे पैन हैं एक फकड़ो दो तीन चार लोट ठीक है यह समान बेचना और देखना रात को जब मेहनत करके आओगे तो अच्छा लगेगा भीग मांगने में क्या होता है एक रुपे दो रुपे गाड़ी घटगानी पड़ती है बार बार यह कले में जो पढ़ेंगे ना लोग लिखा हुआ है कि मैं भीग नहीं मा अपका यह बताओ बहुआन ने आपट दीए निया तो भीग क्यों मांगते हो तो मेरी प्यारी भेन मेहनत करो ना समान बेचो किसी के पार नोगरी करो क्या हो जाएगा किसी के पार नोगरी करो लोग है को हमारे भारत देश में लोग भीग मांगेंगे अच्छा लगेगा गलत है ना बेन कितनी गाड़ी को ऐसे घटना पड़े देते हैं दस में से गाड़ी वाला देगा आपको इसको डालो गले में हर बंदा समान खरीदेगा आपसे वो क्यों खरीदेगा इसमें लिखा हुआ है कि मैं भीग नी मागूँगी मैनत करके कमाऊँगी समझगी बेन और समान लेकर आईयो पैन पैन से लिए सब लो ये लो ये लो ये लो फिगे मैं खुशे है बाए बाए